Hello everyone, welcome to the exam time. Sir ये है हमारा MICRO ECONOMICS का पार्ट थर्ड और इसके अंदर हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं अपने डिमांड जैसे टॉपिक को। बेसिकली मैंने डिमांड स्टार्ट नहीं किया था, मैंने इंट्रोडक्शन बताया था, साथ ही साथ मैंने इंडिफरेंस कर्व के बारे में चर्चा किया था पिछले कुछ सेशंस में। बेसिकली दो ही सेशंस हुए हैं अभी तक, हार्डली तीस से पैंतीस मिनट के लेक्चर्स होते हैं, तो ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग नहीं होने वाला है। लेक्चर्स बहुत ही मैं प्रिसाइज रख रहा हूँ सो that तुम बोर ना हो देखते देखते, नोट्स बनाते चलना। और इस पीपीटीज वगैरह को, ये पीडीएफ जो देख पा रहे हो तुम डाउनलोड कर सकते हो EXAMTYM APP से। तो जाकर प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो EXAMTYM एप्लीकेशन। मैं तुम्हें दिखा दे रहा हूँ, आई होप तुम्हें विजिबल होंगी चीज़ें। E X A M T Y M जाकर सर्च करो प्ले स्टोर पे, आ जाएगा। वहाँ पे वेरियस तुम फ्री कंटेंट्स और पेड कंटेंट्स को भी एक्सेस कर सकते हो। तो बिना देरी के स्टार्ट करते हैं अपने आज के सेशन को। और जो आज का हमारा सेशन होने वाला है वो है डिमांड एनालिसिस। सबसे पहले हमें समझना होगा व्हाट इज डिमांड। डिमांड तो जानते ही होगे क्या होता है। आसान भाषा में अगर बात करें तो डिमांड का टिपिकल कह लो हिंदी होगा किसी भी चीज़ की मांग। क्या होती है? किसी भी चीज़ की मांग, इच्छा, चाहत इज बेसिकली ए डिमांड। तो डिमांड जो होता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हर एक बिजनेस सेक्टर में, क्योंकि जितने भी सेल्स हो गए, प्रॉफिट्स हो गए, ये डिपेंड करते हैं कि क्या उस प्रोडक्ट का डिमांड है भी या नहीं है। अगर मार्केट में ये फ़ोन जाने वाला है, ठीक है, मैं एक बिजनेसमैन हूँ, तो ये डिपेंड करता है कि लोग इस फ़ोन की डिमांड करेंगे भी या नहीं करेंगे। मेरी प्रॉफिट्स, मेरी सेल डिपेंड करती है कि लोग इस फ़ोन का डिमांड करेंगे या नहीं करेंगे। A firm will not live without any demand of its goods in the market. अब जाहिर सी बात है, अगर तुम डिमांड ही नहीं करोगे तो मेरा एग्जिस्टेंस नहीं होगा, मेरा इन द सेंस कि बिजनेस का एग्जिस्टेंस नहीं होगा। तुमने फ़ोन डिमांड ही नहीं किया या कोई और प्रोडक्ट तुमने डिमांड ही नहीं किया, जब डिमांड नहीं करोगे तो सेल्स नहीं होंगे, और जब सेल्स नहीं होंगे तो प्रॉफिट की तो बात ही नहीं होती। तो अल्टीमेटली यहाँ पे एक बिजनेस, एक फर्म जो होता है उसके लिए लाइफ लाइन की तरह होता है, लाइफ ब्लड की तरह होता है। आ, कौन सा डिमांड होता है? Failure and success of firm depends on the demand of the goods. A firm will mobilize resources based on the demand forecasting. अब क्वेश्चन आता है व्हाट इज डिमांड फॉरकास्टिंग। तुमने नाम सुना होगा प्लानिंग का। प्लानिंग में हम लोग पहले से डिसाइड कर लेते हैं हमें क्या करना होता है। जस्ट उसी, उसी की तरह हमारा क्या होता है डिमांड फॉरकास्टिंग। हम लोग ये जस्ट प्रेडिक्ट करते हैं कि हमारे इस प्रोडक्ट के कितने यूनिट्स सेल होने वाले हैं मार्केट में, कितने लोग खरीदने वाले हैं, बेसिकली कितने लोग डिमांड करने वाले हैं। That is demand forecasting. तो डिमांड फॉरकास्टिंग एक ऐसा टूल हो जाता है जो कि हमें मदद करता है प्रिडिक्ट करने में कि क्या लोग फ्यूचर में हमारे प्रोडक्ट्स का डिमांड करेंगे, और अगर करेंगे तो कितने एक्चुअल यूनिट्स में करेंगे, एक्चुअल नहीं अप्रॉक्सीमेशन कह लो, कितने यूनिट्स का डिमांड करेंगे। समझ गए? अगर टिपिकल डेफिनेशंस की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे कुछ डेफिनेशन दे रखे हैं, जैसे demand refers to the quantity of a commodity that a consumers are able to buy at each possible price during a given period of time, other things being equal. Other things being equal की अगर मैं बात करूं तो इसे हम सेटरस पैरेबस भी बोलते हैं। स्पेलिंग अगर रॉन्ग हो तो काम यार चला लेना।
बहुत लोग सेरेटस पेरेबस भी बोलते हैं, सेटरस पेरेबस, बस याद रखो। डिमांड बेसिकली होता क्या है, एक टाइम पे, एक पॉइंट ऑफ टाइम पे किसी व्यक्ति के द्वारा की गई किसी वस्तु की डिमांड, किसी वस्तु की मांग इज बेसिकली डिमांड। और एक चीज इंपॉर्टेंट मेंशन वहां पे कर सकते हो, particular price of a product. Price of a product, अगर मार्केट में ये फोन पंद्रह हजार का बिक रहा है और मैं इसे डिमांड कर रहा हूं एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे, तो दैट इज डिमांड। इसकी मांग कर रहा हूं, दैट इज डिमांड. डिमांड सिर्फ और सिर्फ मांग नहीं होता, तुम्हारी एबिलिटी भी होनी चाहिए। तुम डिमांड कर रहे हो पंद्रह हजार के फोन, क्या एक्चुअल में तुम्हारे पॉकेट में पंद्रह हजार रुपए हैं इस फोन को खरीदने के लिए? क्या तुम, तुम्हारी एबिलिटी है इस फोन को खरीदने के लिए? क्या तुम कैपेबल हो इस फोन को खरीदने के लिए? दैट इज एबिलिटी. क्या तुम इस फोन को खरीदने की इच्छा रखते हो? ऐसा तो है नहीं कि तुमने जस्ट मैंने बोल दिया यार ये फोन बहुत सॉलिड है तुम ले लो। तुम्हारे अंदर इस फोन को लेने की क्या विलिंगनेस है या नहीं है? To buy a specific quantity of a good at alternative prices. हो सकता है मैं तुम्हें ये प्रोडक्ट सोलह हजार में दे रहा हूं, मेरे बगल वाला पंद्रह हजार में दे रहा हूं। At a given time period, ceteris paribus, that is other things being equal, other things being equal. समझ गए इस चीज को? तो आई होप तुम्हें ये चीज समझ आया होगा कि व्हाट इज डिमांड. आसान भाषा में रिपीट करूं, refers to the quantities of a commodity that a particular that, that a consumers are able and willing to purchase at a given price at a particular point of time. That is demand. समझ गए? डेफिनेशन तो पूछने से रहा एग्जाम में, लेकिन फिर भी अब क्वेश्चन आता है डिमांड में, क्वेश्चन तो नहीं बोलूंगा, डिमांड में तुम्हें दो चीजें याद रखनी है, डिजायर टू ओन समथिंग, तुम्हारे अंदर डिजायर है या नहीं उस चीज को लेने का, और तुम्हारी एबिलिटी है कि उस चीज के प्राइस को तुम पे कर पाओ या न कर पाओ। समझ गए? और एक चीज याद रख लेना, जब भी हम लोग डिमांड की बात करते हैं तो चीजों को हम लोग कंज्यूमर के पर्सपेक्टिव से सोचते हैं, कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं। ये चीज इंपॉर्टेंट हो जाता है, कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है। वहीं अगर बात हो जाती है जब सप्लाई की, तो सप्लाई के वक्त तुम्हें एक सेलर बनना होता है या फिर कह लो सप्लायर बनना होता है। तो डिमांड, जब भी डिमांड की बात हो तो समझ लो तुम यार एक कस्टमर हो, और जब भी सप्लाई की बात हो तो समझ लो तुम क्या एक सेलर हो। समझ गए? डिमांड शेड्यूल की अगर मैं बात करूं तो demand schedule is basically market में क्या अलग-अलग लोग या फिर एक इंडिविजुअल व्यक्ति के द्वारा क्या कैसे प्रोडक्ट्स डिमांड की जा रही है, इज बेसिकली डिमांड शेड्यूल। ये एक टेबल होता है जिसके अंदर कंज्यूमर कितना खरीदना चाह रहे हैं हर एक प्राइस पे, वो मेंशन किया होता है। एक टिकट के बारे में यहाँ पे बात की गई है और क्वांटिटी ऑफ टिकट्स यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया है। जब एक टिकट की प्राइस 350 थी तो यहाँ पे 5000 टिकट्स खरीदे जा रहे थे। जब 3000 हो गया तो यहाँ पे 6000 टिकट्स खरीदे गए। जब टिकट की प्राइस ढाई सौ रुपये हो गई तो लोगों ने और परचेज करना स्टार्ट कर दिया। लोगों ने यहाँ पे 8000 क्वांटिटीज खरीद लिया। और कम किया मैंने, मैंने तो नहीं, जिन, जिन्हें जिसने भी किया हो, ग्यारह हज़ार, फिर डेढ़ सौ, सौ। तो तुम यहाँ पे देख पा रहे होगे जैसे जैसे प्राइसेस कम होती जा रही हैं, प्राइसेस कम होती जा रही हैं, क्वांटिटी डिमांड बढ़ता जा रहा है।
ठीक है। मान लो यही प्राइसेस बढ़ती जाती, लोग कम डिमांड करते। तुम प्रैक्टिकल लाइफ का एग्जाम्पल ले लो, प्रैक्टिकल लाइफ में भी चीज़ें कुछ इसी तरह से काम करती है कि अगर इस मोबाइल फ़ोन का दाम कम कर दे तो लोग ज़्यादा परचेज करना स्टार्ट करेंगे, और यही दाम ज़्यादा रहे अगर मोबाइल फ़ोन का तो हो सकता है कम लोग परचेज करें। तो दैट इज़ डिमांड, और इसी को हम लोग बोलते हैं लॉ ऑफ डिमांड। क्या बोलते हैं? लॉ ऑफ डिमांड बोलते हैं। जब चीज़ों की प्राइसेस कम हो या फिर ज़्यादा हो और क्वांटिटी डिमांड भी उसी प्रकार से वर्क करे, that is law of demand. ये देख लो डिमांड कर्व कुछ इस प्रकार से होता है। चलो अब बात करते हैं determinants of a demand, important चीज हो जाता है। तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे आता है price of the commodity. Most important factor होता है जो कि डिमांड को इफेक्ट करता है। अगर मान लो, मान लो चाय की बात अगर मैं करूं, अक्सर पूरे बनारस की अगर मैं बात करूं तो मैक्सिमम जगह पे पाँच रुपए का चाय मिलता है, ठीक है, बेसिक छोटा सा कुल्हड़ होता है, दस रुपए का चाय मिलता है, ठीक है। अब मान लो यहाँ पे दो शॉप्स मैं बना रहा हूँ, कहोगे भैया घर बना दिया आपने। चलो मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे दो शॉप्स हैं, चाय की, चाय की टपरी है, काइंड ऑफ टपरी तुम बोल सकते हो। ये चाय वाला ऑफर कर रहा है पाँच रुपये के चाय छोटी कुल्हड़, और बारह रुपये के ऑफर कर रहा है, सॉरी दस रुपये के ऑफर कर रहा है बड़ी कुल्हड़। कुल्हड़ इन द सेंस कि जिसमें चाय पीते हो यार, मिट्टी की जो बनी होती है, इस तरह से बनी होती है, ठीक है। और वहीं अगर मैं बात करूँ टपरी नंबर सेकंड की, तो ये भाई साहब देखना क्या कर रहे हैं, ये छः रुपये का कुल्हड़ दे रहे हैं, सॉरी छः रुपये का एक चाय दे रहे हैं, और दूसरी चाय जो इनकी है वो कितने की है, बारह रुपये की है। अब क्वेश्चन पूछोगे कि भाई साहब आप अपने चाय में ऐसा क्या मिला रहे हो, बोलेंगे यार वो स्पेशलिटी है, इसमें मैं अपने स्पेशल मसाले डाल रहा हूँ जो कि अलग अलग दुनिया से निकल कर आते हैं। मस्ती, जोक सपाट। बस तुम यहाँ पे समझना, यहाँ पे दो शॉप का मैंने एक एग्जाम्पल लिया, एक शॉप वाला पाँच रुपये का चाय प्रोवाइड कर रहा है, एक छः रुपये का प्रोवाइड कर रहा है। तो अब तुम लॉजिकली सोच कर देखो यार, चाय तो वही होता है, जस्ट यहाँ पे मार्केटिंग टेक्निक्स होती हैं, लोगों को अट्रैक्ट करने की टेक्निक होती है कि यार एक्स्ट्रा प्राइस दिखाओगे तो लोग समझेंगे कुछ स्पेशल चाय दे रहा है, एक ही रुपये की तो बात है, चलो यार पी लेते हैं। लेकिन तुम सोच कर देखो, अगर चाय यहाँ पाँच रुपये में मिल रहा है, मैं तो रहूँगा तो जाऊँगा तो यार पाँच वाली ही चाय पीऊँगा, तुम पीऊँगा, तुम भी वही करोगे। तो प्राइसेस अगर कम होगी, इसको देखते हुए, इस चाय वाले को देखते हुए अगर ये भाई साहब भी छः रुपये से पाँच रुपये कर देता है, तो इस सिचुएशन में भी डिमांड उसका बढ़ जाएगा। मान लो अब इसने चार रुपये कर दिया, ऐसे तो यहाँ पर कंपटीशन स्टार्ट हो गया। लेकिन जस्ट मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूं, अगर कमोडिटी की प्राइसेस कम होती जाएंगी तो लोग उसके डिमांड को बढ़ा देंगे। सिमिलरली अगर प्राइसेस बढ़ेंगी तो लोग डिमांड कम करेंगे। बस यही बातें यहाँ पे इस पैराग्राफ में की गई है। नेक्स्ट अगर बात की जाए price of related goods, related goods दो प्रकार के होते हैं, substitute goods and complementary goods. ध्यान से सुनते जाना मेरी बातों को, समझाऊंगा। सब्सटीट्यूट गुड्स कैसे गुड्स होते हैं जिसको कि हम लोग एक के प्लेस पे दूसरे, मतलब सॉरी, जिसको कि एज अ ऑल्टरनेटिव इस्तेमाल किया जा सकता है। मतलब चाय की जगह कॉफ़ी को तुम इस्तेमाल कर सकते हो। अब हाँ, जिनको कि चाय की तलब है वो ज़रूरी नहीं है कि उसे इस्तेमाल करेंगे, लेकिन ठीक है ठंडी का मौसम है, चलो यार चाय नहीं मिल रहा है, चाय खत्म हो गई, कॉफ़ी से काम चला लेते हैं। दूसरा एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे तुम्हें दूँ तो तुम ये कर सकते हो, तुम्हें गर्मी का मौसम है, तुम्हें ठंडी चीज़ें पीनी है। अब तुम्हारे पास दो ऑल्टरनेटिव्स रखे हुए हैं, यहाँ पे रखा हुआ है कोक और यहाँ पे रखा हुआ है पेप्सी। साइड करते हैं इसे, थोड़ा सा टिपिकल इसे बनारसी लैंग्वेज में लेकर लेकर जाते हैं। एक साइड तुम्हारे पास रखा हुआ है सिकंजी रखा हुआ है और एक साइड तुम्हारे पास लस्सी रखा हुआ है। तो एज अ ऑल्टरनेटिव भी तुम इस्तेमाल कर सकते हो। कहोगे नहीं यार मुझे तो इस्तेमाल नहीं करना है, फिर से इसे साइड करते हैं। अब यहाँ पे मैं तुम्हारे पास एग्जाम्पल दे सकता हूँ। क्या एग्जाम्पल दूँ सब्सटीट्यूट का, बताओ ज़रा, खुद से सोचो क्या एग्जाम्पल हो सकता है जिसको कि एज अ ऑल्टरनेटिव यहाँ पे इस्तेमाल किया जा सकता है। टी कॉफ़ी हो गया, कोक पेप्सी हो गया, चाय लस, सॉरी लस्सी और नींबू सिकंजी हो गया। क्या लिया जाए एग्जाम्पल, मुझे भी अभी नहीं आ रहा आइडिया। चलो यहाँ पे मैं मान कर चलता हूँ, कुछ भी एग्जाम्पल ले लेता हूँ। हम्म, क्या मैं बना रहा हूँ, चलो मैंने यहाँ पे दो आउटलेट्स बनाई है, ठीक है, दो आउटलेट्स बनाई, ठीक है। मान लो यहाँ पे इस आउटलेट पे रोल्स बिकते हैं। रोल्स जानते हो ना, veg roll, paneer roll, egg roll, chicken roll, बहुत सारे रोल्स की वैरायटी है। बेसिकली मैं बात करूँ तो एक रोल की प्राइस सिक्सटी रुपीज़ वेज की। यहाँ पे क्या बिकते हैं, बर्गर्स बिकते हैं। सिक्सटी की एक बर्गर है, स्टार्टिंग बेसिक वेज बर्गर। तुम्हें भूख लगी है, ट्यूशन से आए हो, तुम्हारे पास दो ऑप्शन हैं, बर्गर से भी काम चला सकते हो, रोल से भी काम चला सकते हो। अल्टीमेट गोल तुम्हारा क्या है, पेट भरना है। तो तुम क्या करोगे यार, मेरे पास दोनों ऑप्शन है। अगर रोल वाले भाई साहब के पास रोल खत्म हो गई है तो यार तुम बर्गर से काम चला लोगे, या फिर तुम डेली रोल खाया करते हो, अचानक से आज तुम्हें पता चलने को मिला कि रोल का प्राइस जो है सिक्सटी से सेवेंटी हो गया, तो अब उस सिचुएशन में तुम क्या करोगे, बर्गर पे शिफ्ट कर जाओगे, क्योंकि तुम्हारा अल्टीमेट गोल क्या है, पेट भरना है। जस्ट मैं तुम्हें एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है, रियल लाइफ में ऐसा हो सकता है कि इंप्लीमेंट ना हो, तुम्हारा पर्पस हो टेस्ट लेना। लेकिन अगर वही हम लोग बात करें चाय और कॉफ़ी की, तो चाय और coffee is the best example of substitute goods, Coke and Pepsi is the best example of substitute goods. अगर तुम्हें वो नहीं भी मिल रहा है तो तुम वो ट्राई कर सकते हो, और नहीं मिलना इज नॉट इंपॉर्टेंट. अगर मान लो चाय की प्राइस, एक मिनट कुछ लैग हुआ, इशू हुआ, चलो सब सही है यहाँ पे। चलो एक चीज मान लो यहाँ पे आ, एक टाइम पे चाय भी मिल रहा था पाँच रुपए का और कॉफ़ी भी मिल रहा था पाँच रुपए का। कहोगे भैया कॉफ़ी कहाँ पाँच रुपए का मिलता है? यार ये बनारस है, यहाँ सब कुछ मिलता है पाँच रुपए में। तो मान लो मिल रहा था। अब कॉफ़ी वाले भाई साहब ने क्या किया, दोनों के यहाँ कस्टमर जा रहे थे, दोनों इक्वल पे कर रहे थे। अब यहाँ पे कॉफ़ी वाले भाई साहब ने पाँच रुपए से सात रुपए प्राइस कर दिया, तो हो सकता है कॉफ़ी के कुछ कस्टमर्स यहाँ पे शिफ्ट कर जाए, हो सकता है या नहीं हो सकता है। या फिर ये भी सिनेरियो क्रिएट हो सकता है चाय का प्राइस सात रुपये हो जाए और कॉफ़ी पाँच का पाँच ही रहे, तो चाय वाले कुछ कस्टमर्स कॉफ़ी की तरफ भी शिफ्ट कर सकते हैं। तो इसको बोलते हैं सब्सटीट्यूट गुड्स। अब इसे एक बार जरा रीड करके मैं तुम्हें बता देता हूं। Substitute goods are those goods which can be used in place of one another for satisfaction of a particular want, जैसे कि टी, कॉफी। अगर सब्सटीट्यूट का प्राइस बढ़ता है तो इससे हो सकता है दूसरे गुड्स की डिमांड बढ़ जाए, या फिर वाइस वर्सा, मतलब जस्ट अपोजिट। फॉर एग्जाम्पल मान लो टी की प्राइसेस बढ़ जाती है, ठीक है, या फिर चलो फॉर कमोडिटी से tea will rise, tea will become relatively cheaper in comparison to coffee. यहाँ पे क्या बोला, चाय की प्राइस कम बढ़ हो जाती है, ठीक है, कॉफ़ी महंगी हो जाती है, तो चाय तो सस्ती हो जाएगी। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं कॉफ़ी की डिमांड जो होगी वो इफेक्ट हो जाएगी और कह सकते हैं चाय की डिमांड बढ़ जाएगी। ये क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पे प्राइस में चेंज आया, चाय सस्ती हो गई तो लोगों ने क्या किया, कॉफ़ी से शिफ्ट करना कहाँ स्टार्ट कर दिया, चाय पे। अब अगर मैं बात करूं कंप्लीमेंट्री गुड्स की, तो complementary goods are those goods which can be used together to satisfy a particular want. For example car and petrol, बिना पेट्रोल के तो गाड़ी चलेगी नहीं यार, पानी पे तो चलाओगे नहीं। Bike and petrol, pen and refill, ठीक है, रिफिल होती है ना, आ, तुम कह सकते हो। और एग्जाम्पल अगर मैं तुम्हें दूं, चाय और चीनी, चाय और चीनी, बेसिकली चाय पत्ती समझते हो ना, उसमें फिर चीनी लगेगी, दूध लगेगी, तब जाकर वो प्योर चाय बनता है। तो यहाँ पे क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। तो यहाँ पे ये भी सिनेरियो हो सकता है, मान लो चाय की जो पत्तियां होती हैं उसकी प्राइसेस अगर बढ़ जाए, चाय की पत्तियां की जो प्राइसेस है वो बढ़ जाए मार्केट में, तो अल्टीमेटली तुम्हारे चाय का जो प्राइस होगा, बेसिकली तुम पाँच रुपए का कुल्हड़ पी रहे हो, उसका भी प्राइस बढ़ जाएगा, क्योंकि यार चाय पत्ती ही महंगी हो गई। अब तुम्हारा क्वेश्चन आ रहा होगा, भैया आप इतना चाय का एग्जाम्पल क्यों लेते हो, जस्ट ले लेता हूँ। चलो, complementary goods are those goods which are used together to satisfy particular want like tea and sugar. An increase in the price of complementary goods lead to decrease in the demand for given commodity. तो अब तुम सोच कर देखो, मैं यहाँ पे एक ब्लैंक स्लाइड लेके बताता हूँ। ये है चाय की पत्तियां, चाय की पत्ती, चाय की पत्ती की प्राइस बढ़ गई तो अल्टीमेटली चाय का प्राइस बढ़ेगा। अब चाय का प्राइस बढ़ेगा तो लोग क्या करेंगे, इसका डिमांड कम कर देंगे। तो यहाँ पे तुम देख रहे हो कंप्लीमेंट्री गुड्स, दोनों साथ इस्तेमाल होने वाले गुड्स, किसी एक गुड्स का दाम बढ़ा, अल्टीमेटली इसने क्या किया, चाय का ही दाम बढ़ा दिया। समझ पा रहे हो चीज़ों को? चलो, इनकम ऑफ कंज्यूमर की अगर मैं बात करूँ तो demand for a commodity is also affected by the income of consumer. तुम कितना कमा रहे हो ये भी मैटर करता है, ज़्यादा कमाओगे तो यार ज़्यादा पैसे खर्चोगे चीज़ों पे, ठीक है, ज़्यादा डिमांड करोगे तुम नॉर्मल गुड्स की। अगर वहीं मैं बात करूँ इन्फीरियर गुड्स की, इन्फीरियर गुड्स जो थोड़े लो क्वालिटीज़ के होते हैं, हर चीज़ों में दो ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, हाई क्वालिटी लो क्वालिटी। तो लो क्वालिटी की जो चीज़ें होती हैं वो इन्फीरियर गुड्स कहलाते हैं। तो अगर तुम्हारा इनकम ज़्यादा है तो तुम पहले इन्फीरियर गुड्स अगर कंज्यूम कर रहे थे, हो सकता है तुम अब इन्फीरियर गुड्स से सुपीरियर गुड्स की तरफ शिफ्ट कर जाओ। इसको नाम देते हैं इनकम इफेक्ट। ध्यान से सुनना, क्या नाम देते हैं, इनकम इफेक्ट। मैं एग्जाम्पल तुम्हें समझाता हूँ। मान लो तुम्हारी जो सैलरी थी वो बीस हज़ार पर मंथ थी, बीस हज़ार पर मंथ थी, और तुम डेली ले रहे थे, चलो मैं बताऊं, अगर नॉर्मल सुधा का, सुधा बोल रहा हूँ, अमूल का जो पैकेट आता है, एक छब्बीस का पैकेट आता है, छब्बीस कह लो सत्ताईस कह लो, ठीक है, ये ले रहे थे, तुम्हारी सैलरी बढ़ गई यार, तुम बड़े खुश, पाँच हज़ार बढ़ गई, पच्चीस हज़ार तुम्हारी सैलरी हो गई, पार्टी वार्टी दो यार। अब तुमने क्या किया, बोला नहीं यार मैं तो अब लूंगा Amul gold, Amul gold current में इसकी प्राइस है थर्टी थ्री रुपीज़। तो तुमने क्या यहाँ देखा, तुम्हारे इनकम में चेंज आया, तुमने यहाँ पे गुड्स को ही चेंज कर डाला। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है। टेस्ट एंड प्रेफरेंस की अगर मैं बात करूँ तो ये बहुत ही खतरनाक चीज़ होता है। तुम्हारा टेस्ट कब बदलेगा, कंज्यूमर का कब टेस्ट बदलता है पता नहीं। कभी उसे कह लो तुम एक्सीडेंटल जींस, हंसोगे तुम, एक्सीडेंटल, एक्सीडेंटल जींस जो फटे फटे जींस होते हैं, रिप्ड भी बोलते हैं बहुत लोग, तो उस जींस से तुम्हारा मन अब बदल गया, अब तुम यार फॉर्मल वेयर पे आना चाहते हो। तो यहाँ पे भी प्रोडक्ट की डिमांड इफेक्ट हो रही है। तुम कभी कोई और टाइप के कपड़े डिमांड कर रहे थे, अब तुम कुछ और डिमांड कर रहे हो। कल तक तुम्हें, अ, पनीर रोल खाना पसंद था, आज चिकन रोल खाना पसंद हो गया। तो that is taste and preference, और ये कुछ इस प्रकार से ही किसी भी प्रोडक्ट के डिमांड को इफेक्ट करते हैं, समझ गए। और एक चीज़ होता है expectation of the change in the price in the future. देखो एक टाइम पे क्या हो-, हुआ था, मतलब आज से लगभग चार पाँच साल पहले की बात मैं कर रहा हूँ, चार साल या तीन साल, हल्ला हुआ था मार्केट में कि जो नमक की प्राइस है, नमक की प्राइस वो बढ़ने वाली है। लोगों ने क्या किया, नमक स्टोर करना स्टार्ट कर दिया।
कोविड का एग्जाम्पल ले लो। कोविड जब अपने स्टार्टिंग से स्टेज पे था, लॉकडाउन का सिनेरियो था कि सामान नहीं मिलेगा, फ्यूचर में सामान महंगे हो जाएंगे, क्या किया था लोगों ने? घर में सामान स्टोर करना स्टार्ट कर दिया था। ठीक है, तो अगर तुम्हें लगता है कि फ्यूचर्स में प्रोडक्ट की प्राइसेस बढ़ेंगी, प्राइसेस बढ़ेंगी, तो तुम जाके फटाफट ज़्यादा भी डिमांड कर लोगे। अगर प्रोडक्ट की प्राइसेस तुम्हें लगता है कि फ्यूचर में घटेंगी तो तुम अभी डिमांड ही नहीं करोगे। तुम सोचोगे यार जब सस्ती होगी चीज़ें तब मैं लूँगा। Big billion day, big billion day reality में इस धोखा, बैलून डे मैंने लिख दिया, big billion day basically reality में धोखा है। महंगे प्राइस को अभी कुछ टाइम तक महंगे रखते हैं, उस टाइम पे एक्चुअल प्राइस शो कर देते हैं बिग बिलियन डेज में। तुम वेट करते हो यार अगस्त सितंबर अक्टूबर में आएगा तब मैं चीज़ों को खरीदूंगा, जो विश लिस्ट तुम बनाते हो। तो फ्यूचर एक्सपेक्टेशन जो होता है ये भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब बात करेंगे यहाँ पे लॉ ऑफ डिमांड की, मैंने तुम्हें ऑलरेडी समझा दिया। ये क्या कहता है, higher price for a good, other thing constant means people demand a smaller quantity. Price ज़्यादा है लोग कम डिमांड करेंगे, प्राइस कम है लोग ज़्यादा डिमांड करेंगे, that is demand, law of demand. बस बात खत्म, और तो कुछ है ही नहीं यहाँ। अभी तक जो भी मैंने तुम्हें समझाया, मैं मान कर चलता हूं कि तुम्हें चीजें यहां तक तो समझ आ रही हो। समझ गए? समझ में आया या नहीं आया? समझ आया ही होगा। चलो डिमांड फंक्शंस की अगर मैं बात करूं तो इसका इक्वेशन बनता है d x is equals to function of price of commodity X. P here stands for price and commodity X. फिर price of relative goods, R stands for that is other goods, Y is income of the consumer, T is the taste is taste and E is the expectations of the consumer. जो डिटर्मिनेंट्स तुम्हें पढ़, तुमने पढ़ा उसी का ये डिमांड फंक्शन बन जाता है। क्लियर? चलो अब यहाँ पे कंसेप्ट है individual demand versus market demand. अगर मैं इसकी बात करूं, मार्केट में अगर सारे लोग जो डिमांड कर रहे हैं दैट इज मार्केट डिमांड। अगर तुम डिमांड कर रहे हो दैट इज इंडिविजुअल डिमांड। मैंने तुमसे एक पेन मांगा, दैट इज इंडिविजुअल डिमांड। मार्केट में जितने लोग बैठे हुए, मार्केट में जितने स्टूडेंट बैठे हुए, सबने पेन मांगा, दैट इज मार्केट डिमांड। ठीक है, अब क्वेश्चन आता है what is demand and what is quantity demand. Actual में इन दो के बीच डिफरेंस ही क्या है, मुझे सबसे पहले ये बताओ। जब हम लोग डिमांड की बात करते हैं इसका मतलब है we are talking about entire demand schedule और कर्व, जो कि हमने देख लिया। लेकिन जब हम लोग बात करते हैं क्वांटिटी डिमांडेड की, तो इसका मतलब है हम लोग बात कर रहे हैं specific point on demand curve. Demand curve होता है उस पर कोई एक स्पेसिफिक पॉइंट की यहाँ पे बात हो रही है at a specific price. Difference समझ आया? डिमांड की जब बात हो ओवरऑल सारे पूरे डिमांड शेड्यूल डिमांड कर्व की बात हो रही है। जब क्वांटिटी डिमांडेड की अगर बात हो इट मींस हम लोग बात कर रहे हैं talking about specific point at a specific price. Difference याद रखना। चलो अब यहां पे दे रखा है change in demand. Change in demand हम लोग करेंगे नेक्स्ट सेशन में। आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी के टॉपिक्स को भी हम लोग कंटिन्यू करते हैं। तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.